हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन गुप्ता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि 15 अप्रैल 2019 को आज बीएड का एग्जाम था और इस बीएड के एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आए थे आपके एग्जाम में उसके लिए हम लोग आंसर की लेकर के आ रहे हैं। ठीक है, देखिए आप सभी जानते हैं कि इसमें कोई पेपर तो किसी को घर लाने का मौका मिला नहीं था, लेकिन बड़े ही लोगों के सहयोग से, बच्चों के सहयोग से कुछ क्वेश्चन कलेक्ट हो पाया, लगभग पचास क्वेश्चन है। तो आप इसको देख करके अनुमान लगा सकते हैं कि आपके नंबर जो है कितने आने वाले हैं, आपके कितने प्रश्न सही बनते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि वो 50 प्रश्न कौन-कौन से हैं और उसके ऊपर बात करते हैं। इसके अलावा दोस्तों एग्जाम ट्रेंड चैनल हमारा है और इसके अलावा स्टडी 91, इन दोनों चैनल पर विजिट करके आप डिटेल में हर एक विषय को पढ़ सकते हैं और अपनी तैयारी पूरी कर सकते हैं। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को। तो आज पहला क्वेश्चन जो आपका है वो है कि किस कौन राजनीतिक दल को मान्यता प्रदान करता है। किसी भी राजनीतिक दल को जब मान्यता देने की बात आती है तो कौन मान्यता प्रदान करता है? तो याद रखिए जो निर्वाचन आयोग है भाई वही तो मान्यता प्रदान करेगा। ठीक है, तो इसमें कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन तो है नहीं कि निर्वाचन आयोग प्रदान करेगा। ठीक है, सिंपल सी बात है, कोई भी मान्यता जो देगा राजनीतिक दल को वो कौन देता है, तो हमेशा निर्वाचन आयोग ही देता है। तो राइट आंसर आपका निर्वाचन आयोग हो जाएगा। देखिए ऑप्शन यहाँ पे नहीं आ पाया है, ठीक है, क्वेश्चन क्वेश्चन ही है और आपको समझना है। आगे कह रहा है राष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है, मतलब उनको नियुक्त करता है जिनको चुनाव नहीं लड़ना पड़ता है। तो लोकसभा में दो लोगों को जो प्रतिनिधित्व करते हैं आंग्ल भाषियों का, और बारह लोगों को नियुक्त करता है राज्यसभा में। इस तरह देखा जाए तो पूरे संसद में राष्ट्रपति द्वारा कुल चौदह लोग जो है नियुक्त किए जाते हैं। और ये चौदह लोग जब राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है तो ये लोग हिस्सा भी नहीं लेते हैं। क्यों? क्योंकि ये नियुक्ति किया गया है, डायरेक्ट इनको मनोनीत किया गया है। तो निर्वाचन वाले सदस्य ही खाली वहां पर हिस्सा लेते हैं। फिलहाल वो बात की बात है। यहाँ पर याद रखिए दो लोग राज्यसभा में और बारह लोग, सॉरी दो लोग आपके लोकसभा में, बारह लोग आपके राज्यसभा में। अगला क्वेश्चन है भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन है? तो सभी बता देंगे आप। ठीक है, तो याद रखिए लक्षद्वीप जो है दोस्तों ये सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है, इसको याद रखिएगा। आगे है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है? इनका कार्यकाल कितना होता है? तो उम्र के हिसाब से होता है दोस्तों बासठ वर्ष। ठीक है, बासठ वर्ष पर रिटायरमेंट हो जाता है। अगर यही सुप्रीम कोर्ट का पूछता है यानी आपका उच्चतम न्यायालय का पूछता है तो उसके लिए पैंसठ वर्ष पर रिटायरमेंट है, तो इसको याद रखिएगा। ठीक है, आगे सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया? तो आप सभी को पता है किसको लिया गया है, मुंडकोपनिषद से, तो याद रखेगा। ठीक है, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। किराता अर्जुनियम में किसका वर्णन किया जाता है? तो किरात, किरात दोस्तों ये भगवान शिव का एक रूप था और महाभारत काल के अर्जुन, इन दोनों लोगों के बीच में एक छोटा सा युद्ध हुआ था, उस युद्ध का वर्णन जो है इस किताब में दर्शाया गया। और किराता अर्जुनियम के लेखक कौन है? तो भारवी ने लिखा है किताब, याद रखिएगा। ठीक है, तो आपका आंसर जो है सही हो जाएगा। आगे अष्टाध्यायी के रचयिता कौन है? तो इसको लिखा था पाणिनि ने। ठीक है, और पाणिनि ने ये अष्टाध्यायी की रचना इसलिए किया, इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इसमें कुल आठ अध्याय हैं और ये संस्कृत व्याकरण की सबसे महत्वपूर्ण किताब है, इसलिए उसको याद रखिए। आगे है भारतीय रामायण में कुल कितने कांड हैं? तो आपको ही पता है कुल सात कांड हमारे रामायण में दिए गए हैं। ठीक है, कौन कौन से? पहला बाल कांड है, फिर अयोध्या कांड आता है, फिर अरण्य कांड आता है जिसमें जंगल में उनको जाना पड़ता है भगवान राम को, फिर किष्किंधा कांड आता है, तब सुंदर कांड, लास्ट में युद्ध कांड और सबसे आखिरी में उत्तरकांड। इस तरह से कुल सात कांड होते हैं, तो याद रखिएगा। आगे है मालविकाग्निमित्रम किसकी रचना है? तो कालिदास की रचना है। और कालिदास की इस रचना में मालविकाग्नि, मालविका जो है दोस्तों एक राजकुमारी का नाम है, ये मालव देश की राजकुमारी रहती हैं, ठीक है। और अग्निमित्र जो है ये राजकुमार हैं, राजा हैं, विदिशा के राजकुमार रहते हैं। इन दोनों लोगों के प्रेम कथा को दिखाया गया और उनके शादी का वर्णन भी किया गया है, ठीक है, विवाह का। आगे है दैत्यरी में कौन सी संधि है? देखिए इसमें आधा त देख करके आप सभी बोलेंगे अयादि संधि है, लेकिन बात को समझिए, अयादि संधि दोस्तों तब होती जब इसको अलग करके कोई सेंस बना पाते। जैसे अगर मैं आपसे पूछता प्रत्येक में कौन संधि है तो आप कहते कि अयाद संधि, क्यों? क्योंकि इसका आप विच्छेद करते तो क्या होता, प्रतिधन एक बराबर क्या हो जाता, प्रत्येक। लेकिन दैत्यरी में जो है दैत्य, दैत्य थोड़े करेंगे तो वो तो दैत्य ऑलरेडी अपने आप में एक शब्द है ना, दैत्य धन अरि बराबर क्या होता है, दैत्यरी। तो यहाँ पर अ और अ मिल रहा है, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, दीर्घ संधि हो जाएगा, ठीक है। आगे वह कौन सा छंद है जिसमें छह चरण होते हैं? तो छह चरण होते हैं आपके छप्पे में, ठीक है। पूरी हिंदी पढ़ा के खत्म कर दी गई है, एंशिएंट मिडाइवल सब पढ़ा के खत्म किया गया है। आप चैनल से जुड़िए, प्लेलिस्ट में आइए और डिटेल में सारे सब्जेक्ट को आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, आगे लाल मिट्टी का लाल रंग किसके कारण होता है? तो आयरन ऑक्साइड के कारण दोस्तों लाल मिट्टी का लाल रंग होता है, ठीक है। किसके कारण? तो याद रखिएगा आयरन ऑक्साइड के कारण। ये सब नॉर्मल क्वेश्चन है, बच्चों वाले क्वेश्चन है, छोटे छोटे बच्चे भी इसको कर देंगे। आगे विश्व की कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? तो याद रखिए अफ्रीका में नदी बहती है, कांगो गणराज्य में बहती है, उसका नाम भी है कांगो। कांगो नदी जो है ये भूमध्य रेखा को, भूमध्य रेखा यानी जीरो डिग्री लाइन को, यानी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, ठीक है। आगे है हिमालय पर्वत की श्रृंखला किस देश में नहीं है? तो याद रखिए हिमालय पर्वत की श्रृंखला पाकिस्तान से होते हुए आपकी पाकिस्तान, अफगानिस्तान में भी ले लेके चलो उसको, भारत में भी लेके चलो, नेपाल, भूटान, तिब्बत, ठीक है, रहते हुए म्यांमार तक चले जाओ, लेकिन उसमें एक ऑप्शन दिया था बांग्लादेश, ठीक है, तो बांग्लादेश में इसकी सीमा नहीं जाती, तो इसको बांग्लादेश आप याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है बेतवा नदी किसकी सहायक नदी? तो याद रखिए यमुना की सहायक नदी है बेतवा नदी, ठीक है। बेतवा नदी, बेतवा माई ये कहाँ पर है? आपके झांसी के पास में बेतवा नदी है। आगे है रेगुर मिट्टी का अन्य कौन सा नाम है? तो रेगुर मिट्टी को दोस्तों काली मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, कहीं कहीं रेगुर को रेगुड़ भी लिखा होता है, कहीं कहीं इसको कपासी मिट्टी भी कहा जाता है, क्योंकि कपास की खेती के लिए जो है सबसे अच्छी मिट्टी मानी जाती है। इसको चारनोजम मिट्टी भी कहते हैं, चारनोजम, ठीक है, चारनोजम, क्यों? इसको स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं, ठीक है। ये सब याद रखिए, इसी के सेंस में सारा उत्तर है। आगे है समुदाय का एक उदाहरण है, समुदाय का उदाहरण क्या आप मान सकते हो? परिवार। आपका परिवार क्या एक तरह के समुदाय का उदाहरण है, गांव और तहसील और जिला नहीं होता है, ठीक है, परिवार हमेशा समुदाय का उदाहरण होता है। अनहिलेशन ऑफ कास्ट के लेखक कौन है? तो doctor Bhimrao Ambedkar ji annihilation of caste के लेखक है और इनका जन्मदिवस अभी हाल ही मनाया गया, चौदह अप्रैल को इनका जन्मदिन था, यानी कल और आज है पंद्रह अप्रैल, ठीक है, तो याद रखिए महू में पैदा हुए थे। आगे भारत में प्रयुक्त होने वाली पहली धातु कौन सी है? जब आप, आप हिस्ट्री पढ़ने आते हो तो सबसे पहले आपको कौन चैप्टर मिलता है? पाषाण काल, और अगला चैप्टर क्या मिलता है? ताम्र पाषाण काल, ठीक है। तो ताम्र पाषाण यानी ताम्र माने आप समझ जाना चाहिए कि तांबे का इस्तेमाल सबसे पहले हुआ था, तो यहाँ पे तांबा हो जाएगा, ठीक है। और मिश्रित धातु पूछता तो कांसा कर देते कांस्य, ठीक है।
आगे है स्वतंत्रता के समय भारतवर्ष का, भारत का गवर्नर जनरल कौन था स्वतंत्रता के समय? तो यहाँ पर दो बातें आपको देखनी थी कि अंग्रेज गवर्नर जनरल पूछेगा तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। कौन? लॉर्ड माउंटबेटन अंग्रेजों में थे। और अगर भारतीय गवर्नर जनरल पूछ दिया, ठीक है, तो आज़ादी की बात थे सी राजगोपालाचारी, सी राजगोपालाचारी, ठीक है। तो आप देख लिए होते वहाँ पर क्या ऑप्शन आपके दिया हुआ था। आगे डाक विभाग की स्थापना किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? तो डलहौजी ने किया था दोस्तों डाक विभाग की स्थापना, डलहौजी ने, लॉर्ड डलहौजी ने किया था, ठीक है, इसको याद रखिएगा। इसके अलावा रेल चलाना, डाक विभाग, ये सारा काम जो है डलहौजी ने ही किया था। आगे रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया है? तो स्वामी विवेकानंद ने किया अठारह छियानवे में, ठीक है, विवेकानंद, विवेकानंद जी ने किया है रामकृष्ण मिशन की स्थापना, क्योंकि रामकृष्ण उनके गुरु के नाम था, ठीक है, पश्चिम बंगाल बेलूर में इनका मठ है। आगे है मनसबदारी प्रथा कब लागू किया गया? तो ये लागू किया गया था पंद्रह सौ पचहत्तर में अकबर के द्वारा, और पंद्रह सौ छिहत्तर में प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था महाराणा प्रताप से अकबर के बीच में। तो याद रखिए पचहत्तर में मनसबदारी प्रथा हो गई थी, ठीक है। मनसबदारी प्रथा मतलब एक औकात की प्रथा थी कि किस व्यक्ति का औकात वहां पर कितना, औकात बोले तो समझ रहे हैं ना आपके, ठीक है, यानी उस व्यक्ति का पद, उस व्यक्ति की प्रसिद्धि कितनी ज्यादा है उसके ऊपर होता था मनसबदारी प्रथा, ठीक है। अगला है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि मेसोपोटामिया के अभिलेखों से सिंधु सभ्यता का वर्णन मिलता है, किस नाम से मेसोपोटामिया के लोग सिंधु को बुला, सिंधु सभ्यता के लोगों को बुलाते थे? तो इस जगह को मेलुहा नाम दिया जाता था। क्या? मेलुहा, याद रखिएगा, मेलुहा नाम दिया जाता था। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मेलुहा। आगे भारत में काफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य के द्वारा किया जाता है? तो कर्नाटक करता है सबसे ज़्यादा काफ़ी का उत्पादन, क्योंकि यहीं पर क्या है, काली मिट्टी, और काली मिट्टी कहवा, काफ़ी और कपास तीनों के लिए अच्छी मानी जाती है, ठीक है। आगे विश्व की कौन सी संस्था स्वास्थ्य से संबंधित है? तो डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है दोस्तों, ये आपके स्वास्थ्य के लिए सबसे बड़ी संस्था है, ठीक है, पूरे विश्व में। आगे श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो याद रखिए वर्गीज कुरियन को कहा जाता है श्वेत क्रांति का जनक। श्वेत क्रांति दूध से संबंधित था, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आगे आप देखते हो कि हरित क्रांति अगर पूछता है तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। आगे श्रम विभाजन क्या प्रोत्साहित करता है? तो श्रम विभाजन हमेशा शहरीकरण को प्रोत्साहित करता है, या अगर शहरीकरण ऑप्शन में ना हो तो बाजार के विस्तार को प्रोत्साहित करता है। देखो अगर श्रम का विभाजन होगा तो लोग गाँव से अलग अलग चीज़ों की खोज में एक तरफ आएंगे, एक जगह जुटेंगे तो एक शहर का निर्माण होता है, ठीक है, तो यही चीज़ है। आगे देखिए कह रहा है किस दर को बढ़ाकर निवेश को बढ़ाया जा सकता है? तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, आप सपोज करो अगर आप ही को इन्वेस्टमेंट करने का मन है दोस्तों, तो आप इन्वेस्टमेंट कैसे करोगे? जब आपके पास क्या होगी, सेविंग होगा, आपके पास बचत होगी। अगर बचत ज़्यादा होगा तो इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा होगा, बचत कम होगा तो लोग इन्वेस्टमेंट भी कम करेंगे। तो सीधी सी बात है, अगर इन्वेस्टमेंट बढ़ाना है तो सेविंग बढ़नी चाहिए। आगे विक्रेता बड़ी संख्या में खरीदारी करते हैं, कहाँ से? तो फुल कंपटीशन का मार्केट होता है, फुल कंपटीशन भी कर सकते हो, परफेक्ट कंपटीशन भी कर सकते हो, ठीक है। पूर्ण प्रतियोगिता हिंदी में लिखा होगा वहाँ पर, पूर्ण प्रतियोगिता, ठीक है। तो याद रखो पूर्ण प्रतियोगिता में विक्रेता जो होते हैं बड़ी संख्या में खरीदारी करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर विक्रेता भी ज़्यादा संख्या में होते हैं और आपके जो है जो सेलर होते हैं वो भी, क्रेता विक्रेता दोनों बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। आगे है उपनिषद दर्शन जो है किस पर आधारित है? तो ये आध्यात्म दर्शन पर आधारित है उपनिषद दर्शन। इसके अलावा उपनिषद का अर्थ भी क्या लिया जाता है? गुरु के समीप बैठकर शिक्षा ग्रहण करना क्या कहलाता है? उपनिषद, ठीक है, तो याद रखिए।
आगे शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी को पता है पाँच सितंबर को मनाया जाता है शिक्षक दिवस, ठीक है। आगे देखते हैं, करा तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार है? जल्दी से बताइए। तीन बेर खाती है, तीन बेर खाती है। यहाँ पर देखिए यमक अलंकार है, क्योंकि यहाँ पर तीन बेर जो खाने वाला बेर उसकी बात हो रही है, और यहाँ पर तीन बार वो खाती है तो तीन टाइम, थ्री टाइम्स की बात हो रही है, तो यमक अलंकार है, ठीक है। सब देखी जैसे है, लेकिन यहाँ पर मीनिंग जो है अलग अलग है, ठीक है। यहाँ भी देखिए थोड़ा सा एडिट कर लीजिएगा, यहाँ तीन बार नहीं होगा दोस्तों, यहाँ भी तीन बेर ही होगा, ठीक है। तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है, ठीक है, तो ऐसे होगा, बार नहीं लिखा रहेगा। आगे रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, इसमें कौन सा अलंकार है? तो याद रखिए इसमें श्लेष अलंकार है, ठीक है, श्लेष अलंकार, ठीक है। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन। पूरी हिंदी पढ़ाई गई, तो अगर आप लोग देखे होंगे तो आपको वहां से समझ में आ जाएगा। यहाँ बोला छत्री वाले छ में ये किन दो वर्डों के मेल से बिना, तो याद रखिए क और स के मेल से बनता है छ, छ, छ से छत्री, ठीक है। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? तो याद रखिए वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह। क्या होता है? उत्साह, ठीक है। आगे देखते हैं, करा सदैव में कौन सी संधि है? तो मैंने बताया था ऊपर डबल मात्रा है तो बुढ़ा हो गया, यानी वृद्धि संधि है। कौन सी है? अगर एक होता तो गुड़ हो जाता, ठीक है, तो याद रखिए वृद्धि संधि हो जाएगी यहाँ पर। आगे वह समास जिसमें दोनों पद प्रधान होता है, ठीक है, तो दोनों पद प्रधान होता है द्वंद्व समास में। किसमें? द्वंद्व में, जैसे राजा रानी, माता पिता, भाई बहन, दिन रात, सुख दुख, ठीक है, ये सब द्वंद्व में आते हैं, दोनों पद यहाँ प्रधान होता है। आगे हाल ही में गणतंत्र दिवस पर विशेष अतिथि के रूप में किस देश के राष्ट्रपति आए थे? तो ये आपको बताना है। तो यहाँ पर याद रखिए साइरिल रामफोसा, इनका नाम था साइरिल रामफोसा, और ये साउथ अफ्रीका के थे, ठीक है, और वहां से आए थे। इस बार का जो 26 जनवरी था गणतंत्र दिवस, ठीक है, उस पर इनको जो है बुलाया गया था। आगे है राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2019 की थीम क्या थी, ठीक है, तो मतदाता दिवस एक मनाया जाता है, ठीक है, 25 को, और इसकी थीम की थी नो वोटर लेफ्ट बिहाइंड, ठीक है, यानी कोई भी वोटर जो है वो छूटना नहीं चाहिए, दो नो वोटर लेफ्ट बिहाइंड, ठीक है, तो ये सारी चीज़ आप याद रखिए, इसका थीम था, ये भी ध्यान दीजिएगा। आगे किस योजना के तहत सांसदों ने गाँव को गोद लिया था? तो आपको पता होगा हाल ही में कुछ समय पहले एक योजना आई थी सांसद आदर्श ग्राम योजना। इसके तहत सांसद क्या करता था, एक गाँव को गोद लेता था और उसको जो है डिजिटल बनाने का प्रयास करता था, उसको जो है अच्छा बनाने का प्रयास करता था। आगे ओजोन परत कौन से मंडल में पाई जाती है? देखिए कुल मिलाकर के पांच मंडल है, सबसे नीचे होता है क्षोभ मंडल, ठीक है, उसके बाद समताप, आयन, मध्य और बहिर्मंडल। तो जो ओजोन परत दोस्तों ये आपके समताप मंडल में पाई जाती है, ठीक है, स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल में पाई जाती है। आगे है पृथ्वी की जुड़वा बहन किसे कहा जाता है? तो कंफ्यूज मत होइएगा, मंगल मत करिएगा, पृथ्वी की जुड़वा बहन शुक्र को कहा जाता है। सुबह का तारा, सांझ का तारा, पृथ्वी की बहन, ठीक है, रिश्तेदार, पड़ोसी सब यही है। आगे डूरंड कप किससे संबंधित है? तो डूरंड कप होता है फुटबॉल से संबंधित है। किससे संबंधित है? फुटबॉल। अगर आप डूरंड को ऐसे लिख दें डूरंड, ठीक है, तो ऊपर देखिए एक फुटबॉल बना भी है यहाँ पर, तो याद रखिएगा डूरंड कप किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। एशियन फुटबॉल कप जो है किसने जीता है? तो इस बार का एशियन फुटबॉल कप जीता है कतर ने। किसने जीता है? कतर ने। और अगला फीफा जो होने वाला है वो कहां पर होगा? वो भी कतर में ही होने वाला है। आगे है भारत और चीन के बीच कौन सी लाइन खींची गई? तो इसका नाम है मैकमोहन रेखा, ठीक है। हालांकि इस रेखा को चीन नहीं मानता है, लेकिन ये रेखा खींची गई है, ठीक है, मैकमोहन लाइन, ठीक है। आगे भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो सबसे पुरानी है अरावली पर्वत श्रृंखला, और इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है बताइए? इसकी सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर, ठीक है, जहां पर दिलवाड़ा का जैन मंदिर है।
आगे है अकबरनामा किसकी रचना थी? तो अबुल फजल, ठीक है, अकबर का काफ़ी सहयोगी था, उनका बहुत खास मित्र था अबुल फजल, जिसकी हत्या जहांगीर ने करवा दिया था, ठीक है। तो याद रखिएगा वीर सिंह बुंदेला आकर हत्या किए थे किसके कहने पर? जहांगीर के कहने पर। तो अबुल फजल ने लिखा है अकबरनामा, ठीक है, इसको याद रखिएगा। खेलो इंडिया यूथ गेम, ठीक है, इसका शुरुआत कहाँ पे हुआ था? तो पुणे में खेला गया, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, पुणे में, ठीक है। तो बस, अरे इतना जल्दी खत्म हो गया, चलो यार फटाफट, कोई दिक्कत नहीं। तो इतना ही क्वेश्चन था और जो भी क्वेश्चन था वो मैंने आपको बता दिया। तो चलिए इसी के साथ ये क्लास समाप्त होती है। देखिए आप भी स्टडी 91 से जुड़ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर सभी विषयों की मुफ्त क्लासेस दी जाती हैं। एग्जाम ट्रेंड चैनल पे भी आपके ढेर सारे प्रैक्टिस सेट कराए जाते हैं, बहुत सारा कुछ आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगा। सिर्फ आप यही दो चैनल फॉलो कर लो तो आप पूरे किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकते हो, बेहतर से कर सकते हो। देखिए पढ़ना बड़ी बात नहीं होती, यूट्यूब पर पढ़ाने वालों की कमी नहीं है, बहुत सारे पढ़ाने वाले लोग हैं, लेकिन एक सिस्टमैटिक फॉर्मेट में जो चीज़ें पढ़ाई जानी चाहिए वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो एक बार आप आइए देखिए, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप चैनल पर रुकिए, अदरवाइज जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए आप सभी का धन्यवाद, thank you, thank you so much.